नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो हाई compounding शेयर के बारे में बात करेंगे, जो कि केमिकल सेक्टर का है। इसी के साथ साथ ये जो कंपनी है ना, फॉरेन में भी एक्सपोर्ट करती है केमिकल, तो काफ़ी बढ़िया compounding के साथ ये कंपनी जो है ग्रोथ कर रही है। तो आगे चल के ऐसा परफॉर्मेंस रहता है, तो क्योंकि ये स्मॉल कैप है तो हाई जो है रिवॉर्ड रहने वाला है इस कंपनी में। तो बहुत ही खूबसूरत ये कंपनी, कौन सी कंपनी है, कंपनी का नाम बताते हैं जल्दी। और इसी के साथ साथ दोस्तों देखते हैं कि compounding कंपनी का क्या है। तो कंपनी का काम नाम है दोस्तों यासो इंडस्ट्री लिमिटेड। इस कंपनी की अगर बात करें डाइवर्सिफाई बिजनेस है। इसी के साथ यदि बात करें ना इस कंपनी का बिजनेस कहाँ पे कहाँ पे है, तो यहाँ पे देखिएगा अमेरिका में एक्सपोर्ट करती है कंपनी, मिडल ईस्ट में, एशिया में और यूरोप में, ठीक है। तो ये कंपनी काफ़ी जगह पे जो है एक्सपोर्ट करती है विदेशों में भी, ठीक है। इसी के साथ साथ ये कंपनी जो है दूसरे केमिकल बनाती है, जैसे कि फूड एंटीऑक्सीडेंट, ठीक है। इसी के साथ साथ जो है speciality केमिकल, अरोमा केमिकल, जो कि आप बोल सकते हैं जो परफ्यूम होते हैं उसमें यूज़ होते हैं, वो ये कंपनी बनाती है। 1800 करोड़ की ये कंपनी है और जब भी डबल ट्रिपल होगी तो कोई प्रॉब्लम तो आएगी नहीं। और यदि इसी के साथ बात करें ना, लॉन्ग टर्म में मायने रखता है भाई compounding. compounding ये कंपनी काफ़ी बढ़िया दे रही है, तो लॉन्ग टर्म में बढ़िया परफॉर्मेंस तो मिलेगा, बढ़िया पैसा भी साथ में छपने वाले हैं। इसी के साथ बात करें प्रॉफिट में ग्रोथ की, अगर बात करें सत्तर परसेंट की CAGR के साथ लास्ट पाँच सालों से इसके प्रॉफिट में ग्रोथ है। मतलब इस साल ये कंपनी जो है सौ रुपये अगर प्रॉफिट कमाती है तो अगले साल एक सौ सत्तर रुपये कमाएगी, ठीक है। तो ऐसे इस कंपनी के लास्ट पाँच सालों से प्रॉफिट पे प्रॉफिट ये कंपनी कमाती जा रही है। तो इससे मुझे लगता है कि ये कंपनी लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा कर सकती है। इसी के साथ काफ़ी बढ़िया होल्डिंग भी देखने को मिलेगी। यहाँ पे यदि बात करें नेट प्रॉफिट की ईयरली परफॉर्मेंस, तो यहाँ पे देखिएगा 2019 में इस कंपनी ने कमाए थे 12 करोड़, उसके बाद 12 करोड़, फिर 2021 में 21 करोड़, फिर तिरपन करोड़। यहाँ पे तो परफॉर्मेंस तो काफ़ी अच्छी है, गिरावट की बजाय यहाँ पे जो इसके प्रॉफिट है ना लगातार बढ़ते हुए मिलेंगे, ठीक है। दूसरा बात करें दोस्तों CAGR की, तो compounding यहाँ पे देखिएगा लास्ट तीन साल का जो compounding है ना वो 133% का compounding है। तो बहुत बढ़िया जो है CAGR ये कंपनी दे रही है। मतलब कि compounding के नाम पे देखिएगा हर साल पैसे डबल से भी ज़्यादा जो है ये कंपनी करती जा रही है। तो इससे पता चलता है कि कंपनी जो है आगे चल के क्या कर सकते हैं। यहाँ पे देखिएगा प्रॉफिट में ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी है, ठीक है। इसी के साथ यहाँ पे इसकी सेल्स ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी है। तो मुझे लगता है बहुत बढ़िया पैसा बनने वाला है। यदि आपके पास हो तो होल्ड कीजिएगा, भी बेचने की गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा। यहाँ पे रिजर्व्स की बात करें तो 204 करोड़ के रिजर्व्स है। कर्ज की बात करें तो 214 करोड़ का कर्ज भी इस कंपनी के ऊपर, ठीक है। तो लगभग सेविंग और इसके जो है कर्ज लगभग बराबर है। यहाँ पे देखिएगा प्रमोटर की जो होल्डिंग थी 70% की, वो 71% पे आ चुकी है फिलहाल सितंबर क्वार्टर में। इसी के साथ साथ एफआई ने इसमें जो है होल्डिंग इंक्रीज कर लिया है। पिछले क्वार्टर में जो है 0.08% की होल्डिंग थी, फिलहाल जो है 0.09% की हो चुकी है। और पब्लिक तो अच्छी खासी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रखी है, तो 28% के आसपास की होल्डिंग है पब्लिक की। तो यहाँ पे ये कंपनी जो है एक सौ सौ परसेंट से ज़्यादा की compounding ना दे, यहाँ पे एक सौ तैंतीस परसेंट की compounding है, ये compounding की बजाय ये कंपनी अगर फिफ्टी परसेंट भी compounding देती है ना, तो मैं दिखाना चाहूँगा यहाँ पे कितने पैसे ये कंपनी जनरेट करके दे सकती है आपको, जो कि केमिकल सेक्टर की और फॉरेन में जो है इसका बिजनेस है। तो यहाँ पे मैं मान के चलूँगा बीस हज़ार रुपये सिर्फ आप इन्वेस्ट करोगे और फिफ्टी परसेंट की compounding और स्टार्टिंग के दस साल, सिर्फ दस साल अगर आप इन्वेस्ट कर देते हो बीस हज़ार रुपये, तो आपका पैसा देखिएगा यहाँ पे जो 10 साल तक आप इन्वेस्ट करके रखोगे वही पैसा बीस हज़ार रुपये आपको बना करके देंगे 11 लाख रुपए। तो कितना देखिए कितना गजब का पैसा यहाँ पे छप रहा है। तो यहाँ पे छोटी भी इन्वेस्टमेंट करते हो ना तो लॉन्ग टर्म में वही बड़ा पैसा बन सकता है यदि इस शेयर के साथ आप रहते हो तो। ये जो कंपनी है, ऐसी कंपनी यहाँ पे प्रॉफिट में तो ग्रोथ है ही है, इसी के साथ सेल्स में भी ग्रोथ है, मतलब कि पैसा अच्छा खासा ये कंपनी जनरेट कर रही है बिकवाली करके। यहाँ पे यदि यही बीस हज़ार रुपये बीस सालों तक होल्ड करें इसी शेयर में तो यहाँ पे देखिएगा लगभग छः करोड़ बनेगा। ये छः करोड़ ना बने, फिफ्टी परसेंट की जो है compounding ना रहे तो भी मैं दिखाना चाहूँगा, मान लेते हैं यहाँ पे थर्टी परसेंट की compounding रहती है, क्योंकि स्मॉल कैप है तो थर्टी परसेंट तो आसानी के साथ ये शेयर जो है compounding देगा भाई, ठीक है। तो थर्टी परसेंट भी अगर रहती है ना compounding यहाँ पे, तो बीस सालों के बाद अड़तीस लाख रुपए बनेगा, ठीक है। बेशक आपको ये जो है पैसा कम लगे, लेकिन भाई इन्वेस्टमेंट भी तो काफ़ी छोटी आपकी बीस हज़ार रुपये की है, तो कितना देखिए कितना बढ़िया पैसा बन रहा है लॉन्ग टर्म में, ठीक है। इसी के साथ मैं बात करूँ एसआईपी की अगर, तो एसआईपी में भी काफ़ी अच्छा जो है पैसा बनने वाला है। यदि इस शेयर का जो कंपेयर करें दीपक नाइट्राइट के साथ, तो वो भी मैं दिखाना चाहूँगा एक बार कि कैसा परफॉर्मेंस है इस कंपनी का। यासो का दीपक नाइट्राइट के साथ जो है परफॉर्मेंस मैं दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे देखिएगा लास्ट पाँच सालों का जो परफॉर्मेंस है ना यासो का, वो 1400 परसेंट के रिटर्न दिए यासो ने, ठीक है। इसी के साथ दीपक नाइट्राइट ने 800 परसेंट के रिटर्न दिए, तो काफ़ी आगे चल रही है भाई यासो इंडस्ट्री रिटर्न के मामले में दीपक नाइट्राइट से। तो आगे चल के भी को बहुत ही बढ़िया पैसा यहाँ पे बनेगा यदि आप यासो के साथ रहते हैं तो। ड्यू टू स्मॉल कैप है, इसी वजह से थोड़ा रिस्क भी रहेगा, तो रिस्क अवॉइड करने के लिए आप जो है धीरे धीरे डाउन, जैसे डाउन जाए वैसे वैसे आप इसमें इन्वेस्टमेंट कीजिएगा, ठीक है, ताकि आपका एवरेज डाउन होता रहे, ठीक है। दूसरा अगर बात करें एसआईपी की, तो यहाँ पे हम मैं मान के चलता हूँ फिफ्टी परसेंट की जो है compounding और दो हज़ार रुपये की मंथली इन्वेस्टमेंट, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग हम देखते हैं कि पचास परसेंट की compounding अगर दस साल तक कंटिन्यू रहे तो देखते हैं कि कितना पैसा हमारा दो हज़ार रुपये का एसआईपी बना करके देगा। तो हमारा जो टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा दस सालों तक वो हो जाएगा दो लाख चालीस हज़ार रुपये, ठीक है। तो क्या गजब का जो है इन्वेस्टमेंट है, दो लाख चालीस हज़ार रुपये। यही जो पैसा है आपको छियासठ लाख रुपए, कितना बड़ा अमाउंट आपका बन रहा है यहाँ पे। सिर्फ दो लाख चालीस हज़ार रुपये के इन्वेस्ट किए और वही आपको बना करके दिए छियासठ लाख रुपए। लेकिन यहाँ पे जो है टाइम भी दिया है हमने, टाइम भी दिया और एसआईपी की कंटिन्यू भी की है दस साल तक, मतलब दो हज़ार रुपये भी निकालना बहुत मुश्किल होता है किसी स्टॉक के लिए। आप अगर आप कंटिन्यू रखते हैं इस शेयर में दो हज़ार रुपये मंथली इन्वेस्टमेंट करते हैं दस साल तक कंटिन्यू, तो बहुत बड़ा पैसा आपका बनने वाला है, ये याद रखिएगा। यदि एसआईपी करते हैं तो भी बढ़िया पैसा बनने वाला है, यदि लमसम करते हैं तो भी बहुत बढ़िया पैसा बनने वाला है। तो दोस्तों ये है यासो इंडस्ट्री की ताकत, कितना बढ़िया पैसा ये कंपनी बनाती जा रही है। दूसरा इस कंपनी का डाइवर्सिफाई बिजनेस है, केमिकल के साथ साथ ये कंपनी ना रबर एसोलेटर्स बनाती है, लुब्रिकेंट एडिटिव्स बनाती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा अलग अलग टाइप के केमिकल बनाती है, इसी के साथ दूसरे कुछ जो है केमिकल भी ये कंपनी बनाती है। और इसी के साथ बिजनेस काफ़ी अच्छा पसंद आया मुझे। ये कंपनी जो केमिकल एक्सपोर्ट करती है यूरोप, अमेरिका, मिडल ईस्ट और एशिया में करती है भाई। इसी के साथ साथ इस कंपनी के जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ क्लाइंट्स भी है, ठीक है। इसकी वेबसाइट पे आप जाके जो है उनके बारे में भी देख सकते हैं कि कौन सी बड़ी कंपनियां इसकी जो है क्लाइंट्स है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.